हाय एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ पास्ता, मैक्रोनी और पिज़्ज़ा में इस्तेमाल होने वाला white सॉस की रेसिपी। अभी तक आपने इसको पिज़्ज़ा में इस्तेमाल नहीं किया होगा, बट आप इसको चीज़ की जगह इस्तेमाल करिए, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए उसको बनाना सीख लेते हैं। तो एक पैन में हम डालेंगे दो चम्मच बटर। आप बटर की जगह देसी घी या रिफाइंड ऑयल का यूज़ भी कर सकते हैं। और इसमें हम डालेंगे डेढ़ चम्मच मैदा। तो एक पिज़्ज़ा के लिए एक चम्मच मैदा परफेक्ट होती है, तो आप अपने हिसाब से इसको डाल सकते हैं। और मैदा डालने के बाद इसको हम लो फ्लेम पर अच्छे से मिक्स करेंगे। तो इस प्रोसीजर में आपको गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है ताकि मैदा जो है कच्चा ना रहे, अच्छे से भुन जाए। तो हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है, लगभग एक मिनट तक भून लिया है। अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई कप दूध। तो दूध हम थोड़ा थोड़ा करके ही डालेंगे, इकट्ठा हमें नहीं डालना है। तो इससे white सॉस का जो टेस्ट है बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो लीजिए हमने दूध को डाल दिया है, इसको हम लगातार एक मिनट तक चलाएंगे। धीरे धीरे मिश्रण जो है पैन छोड़ना शुरू कर देगा और एक जगह सिमट आएगा। तो आप देख सकते हैं पूरा मैदा एक जगह सिमट आया है। अब इसमें हम डालेंगे एक कप पानी। तो पहले हम आधा कप पानी डालते हैं, इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, फिर हम आधा कप पानी और डाल देंगे। तो लीजिए हमने पूरा पानी जो है अच्छे से डाल दिया है और ये काफ़ी अच्छे से मिक्स हो गया है। और अब हम इसको लगातार चलाएंगे जब तक चलाना है, जब तक ये गाढ़ा नहीं हो जाता। लेकिन अभी हमने इसमें नमक नहीं डाला है, तो हम चुटकी भर नमक डाल देते हैं। आप चाहे तो इसमें पिसी हुई काली मिर्च का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, बट मैं नहीं डाल रही हूँ, सिर्फ नमक डाल रही हूँ ताकि आप पिज़्ज़ा में भी इस्तेमाल कर सकें और अदर रेसिपी में भी कर सकें। जब आप रेसिपी बनाएं तब आप उसमें काली मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हमने इसको दो मिनट तक और पकाया है, ये काफ़ी गाढ़ा हो गया है। और अब हम गैस को कर देंगे बंद, क्योंकि ठंडा होने के बाद ये और भी गाढ़ा हो जाता है। तो लीजिए तैयार है हमारा बिल्कुल बाजार जैसा white सॉस। इसका इस्तेमाल आप पिज़्ज़ा, मैक्रोनी और पास्ता के लिए कर सकते हैं। तो मैं आपको पिज़्ज़ा में आज इस्तेमाल करके बता रही हूँ। तो ये मैंने लिया है पिज़्ज़ा बेस और इसमें हम डालेंगे पिज़्ज़ा सॉस, जैसे कि नॉर्मल हम सभी पिज़्ज़ा में लगाते हैं। और हमने पिज़्ज़ा सॉस लगा लिया है। ये पिज़्ज़ा सॉस भी होममेड है, इसकी रेसिपी भी मैं चैनल पर कल शेयर कर चुकी हूँ। और अब हम इसमें लगाएंगे white सॉस। तो जो white सॉस है इसको आपको चीज़ की जगह इस्तेमाल करना है। कुछ लोगों के पास चीज़ नहीं होता है तो आप इसका इस्तेमाल करिए, ये बहुत बहुत टेस्टी लगता है। जब आप देखेंगे कि पिज़्ज़ा पूरी तरह से बन करके तैयार हो जाएगा तो आपको बिलीव नहीं होगा कि हमने इसमें चीज़ मिलाया है या white सॉस। तो इसी तरह से आप पास्ता मैक्रोनी में भी इसका यूज़ कर सकते हैं। तो लीजिए हमने white सॉस मिला दिया है और अब ऊपर से हम पिज़्ज़ा की गार्निशिंग कर देते हैं स्वीट कॉर्न और मन मुताबिक सब्जियों के हिसाब से। तो शिमला मिर्च, प्याज और टमाटर से मैं इसको बढ़िया से सजा देती हूँ।
और थोड़ा थोड़ा सा हम पी जो सॉस हमने बनाया है white सॉस, इसको हम और बीच बीच में डाल देंगे। जब ये गर्म होता है तो अच्छे से पिघल जाता है और सभी जगह बैठ जाता है। तो लीजिए, हमने इसको बिना ओवन के बनाया है। कितना बढ़िया हमारा white सॉस से पिज़्ज़ा बन करके तैयार हो गया है। बिना चीज़ के पिज़्ज़ा बनाया है। तो ये रेसिपी अगर आप देखना चाहते हैं तो मेरी दूसरी चैनल रक्षा की रसोई में डली हुई है, तो ये पिज़्ज़ा की रेसिपी आप देख सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको इसको कट करके दिखाती हूँ। बहुत टेस्टी पिज़्ज़ा बना है, white सॉस से हमने इसको बनाया है। तो इस तरह से आप भी घर पर white सॉस बना सकते हैं और इसको एयर टाइट डिब्बे में भर करके फ्रिज में पंद्रह से बीस दिन के लिए रख सकते हैं। तो गाइज़ उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की white सॉस की रेसिपी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करें, हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।